Hello दोस्तों, welcome back फिर से अगेन एक और नई वीडियो पे स्वागत है आपका। और आज का एडवेंचर एक और नए जंगल को एक्सप्लोर करने के लिए शुरू हो रहा है। तो मेरे को यहाँ आते टाइम कच्ची रोड मिली थी, जिसकी वजह से मेरे को काफ़ी लेट हो गया। तो गाड़ी पार करके सीधा मैं आ गया हूँ नियरेस्ट एक फॉरेस्ट है। ये कहाँ पड़ता है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दे दूँगा, आप लोग गूगल मैप की सहायता से आज से हमारे सारे लोकेशन देख पाएंगे, ठीक है। देखो अभी फ़िलहाल मेरे को यहाँ पे खदान दिखी है। तो जो ये खदान है ना, तो ये है लाल मिट्टी की खदान, देखो इस तरीके से। तो स्पेशली पहाड़ों पे क्या होता है कि लाल मिट्टी को दीवारों पे लेपन के लिए काम आता है, यानी कि दीवारें जो पुराने घर होते हैं ना, उन पे गोबर के साथ मिक्स करके लिपा जाता है। अभी दोस्तों मैं अचानक से रुका हूँ इधर पे, क्योंकि ना नज़दीक पे ही गांव है, तो गांव में कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही है अचानक से। तो ये एक रिस्की संकेत भी हो सकता है ना। जो जगह पे हम लोग पहुँचे हैं तो कुछ इस तरीके की है, जहाँ पर रास्ता बनाना पड़ रहा है, रास्ता है नहीं एक्चुअली में। इस तरीके से जंगल एक्सप्लोर करने का जो मज़ा है भाई वो अलग ही है यार, है ना। एंड दोस्तों आप जब अकेले होते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं यार अपने आप से, है ना। अंदर से आपको बहुत ज़्यादा डर फील होता है, अकेलापन फील होता है, इसमें आप लोग मजबूत बनते हैं। तो हम हमेशा अपने दोस्तों के लिए नहीं रुक सकते हैं कि भाई वो आएंगे तब हम कैंप जाएंगे या एक्सप्लोर करेंगे, कहीं टूर पे जाएंगे। इसलिए भाई कभी कभी अकेले भी निकलना चाहिए। आज मैं अपने एक दोस्त को मिस कर रहा हूँ जो कि ऊपर उड़ता है और ये सारे जंगल का नज़ारा निकालता है, वह अपना प्यारा सा ड्रोन। जो हैवी फॉरेस्ट है मैं देख पा रहा हूँ अपनी आंखों से, वो शायद ही आप लोग देख पाते, लेकिन कोई बात नहीं यार, नेक्स्ट टाइम ड्रोन ज़रूर लाऊंगा। जगह तो मेरे को यहाँ पे मिली है, तो दो लकड़ियाँ भी पड़ी हैं यहाँ पे और नीचे साइड को, लेकिन घना फॉरेस्ट है। और एक्सप्लोर करते हैं कुछ, कहीं और देखते हैं, क्या पता कोई बढ़िया सी लोकेशन मिले। आगे को निकलते हैं। फुटप्रिंट्स की तो यहाँ पर मिट्टी तो खुद रखी है, लेकिन कोई फुटप्रिंट्स वगैरह दिख नहीं रहे हैं मेरे को, क्योंकि ना ऐसे ट्रेल्स जो होते हैं कि वो जानवरों के होते हैं। देखो एक जैसे ये है गड्ढा, लेकिन उंगलियों के निशान नहीं है। थोड़ा सा यहाँ पे भी घिस रखा है, तो कुछ इस तरीके से जानवरों के निशानों से भी पहचान की जाती है कि इस जगह पे क्या क्या आ सकता है, क्या क्या होगा करके। एंड फिलहाल जो आप लोग को ये पेड़ दिख रहा है ना, ये है भाई बांज के पेड़, अभी बहुत छोटा है और रात को भाई ये पत्ती बहुत ज़्यादा चमकती है, लाइट पड़ते ही एक रिफ्लेक्टर की तरह चमकती है। और ये पूरा जंगल बांज का है। जंगल में कहीं खोसा गया हूँ, मेरे को कोई ओपन सी प्लेस मिल नहीं रही है। तो एक काम करते हैं, जहाँ से मैं आया था ना हल्का सा वहीं को वापस चलते हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड है क्योंकि बांस के पेड़ ज़्यादा है और जहाँ बांस होता है वहाँ पानी ज़्यादा होता है। देखो मकड़ी का जाला। देखो यहाँ पे एक ओपन सी जगह मिली है। ये जो पत्तियाँ देख रहे हैं ना, तो इनका नाम भी फ़िलहाल मैं भूल रहा हूँ, लेकिन पहाड़ी पे हम लोग बचपन में जो है कि इनको तोड़ा करते थे और इसके नीचे से एक पाउडर निकलता या फिर इसको अपने हाथ पे ऐसे छापते थे। नाम तो याद नहीं आ रहा है, लेकिन फ़िलहाल मैं एक बहुत ही ओपन ग्राउंड पे हूँ। ये देखो आसपास कितना खुला एरिया है ना। हाँ, मज़ा आ रहा होगा आपको। पीछे साइड फुल जंगल है। होप कर रहा हूँ कि इस तरीके से आप लोगों को जंगल एक्सप्लोरेशन भी पसंद आ रहा होगा। तो चलो फाइनली अभी इस जगह पे कहीं पर टेंट पिच किया जा सकता है। फ़िलहाल तो सारा उबड़ खाबड़ प्लेस है। इस तरफ को शायद से ओपन फील्ड मिल जाए। इधर पे हो सकता है प्लेस टेंट। मौसम की बात करूं तो सूर्यास्त के बाद की लालिमा आसमान में दिख रही है, हल्के हल्के से ग्रे कलर के बादल हैं आसमान में, और बस अंधेरा होने वाला ही है थोड़ी देर में। काम करता हूँ मैं यहीं पर डेरा जमाता हूँ आज के लिए, और फिर उसके बाद अगली जगह एक्सप्लोर करेंगे जल्द ही। ठीक है। तो एक जो बुरी चीज़ मेरे को फील हो रही है, इतने डीप जंगल में आने के बाद, इतने प्यारे से नेचर के बीच में आने के बाद भी हम लोग को डीजे का जो साउंड है ना वो यहाँ तक सुनाई दे रहा है। जंगली जानवरों की लाइफ है वो भी इम्पैक्ट करती होगी भाई, ज़्यादा ज़ोर से गाने वगैरह लगने से भाई नॉइज़ पोल्यूशन तो फैलता ही है। तो यहाँ तक आवाज़ आ रही है तो सोचो भाई जानवरों को भी तकलीफ होती होगी कहीं ना कहीं। यहाँ पर लग रखी है तार बाड़, यानी कि ये तार लगी हुई है, तो इनको पार करता हूँ एक बार के लिए मैं। जो बाउंड्री दे रखी है ये दे रखी है पीछे टी गार्डन के लिए। जंगल के एकदम साइड पे ये एक ओपन एरिया है, चाय के छोटे छोटे से पौधे, इन पर की देखो फूल भी हो गए हैं। ये बड़े पौधे हैं थोड़े से, जिन पर की अभी फूल कलियां नहीं हो रखी हैं। देखो ऐसे जगह पे भाई सबसे मेन तो भाई ये रहता है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो सतर्क रहना चाहिए, बी अवेयर, है ना। अभी ना आसमान नीला ही है अभी तक और सूर्यास्त हो रहे हैं।
कभी कभी यार कैमरा भी अपना दोस्त बन जाता है यार, ये बहुत अच्छा लगता है मेरे को सच में, है ना। तो तब आसान हो जाता है सब कुछ, क्योंकि खुद से बातें कर नहीं सकते तो ऐसा लगता है कैमरा से बातें कर रहे हैं तो आपसे बातें कर रहे हैं, ऐसा फील होता है फिर, है ना। जो काकड़ है जिसको कि बार्किंग डियर कहते हैं, लोकल लैंग्वेज में कहेंगे तो काकड़, उसकी आवाज़ आने लगी है अभी से ही। न जाने रात में क्या क्या सुनाई देता है आज हमको। देखते हैं रात का एक्सपीरियंस कैसा रहता है। चलो भाई अपना टेंट सेटअप पूरा हो चुका है कंप्लीट, लकड़ियों की व्यवस्था करते हैं कैसा। ये आवाज़ आप सुन रहे हैं क्वाक क्वाक वाली, ठीक है। तो ये आवाज़ है बार्किंग डियर जिसकी मैं बात कर रहा था, जिसको काकड़ बोलते हैं, उसकी आवाज़ है। यहाँ पे निशान तो किसी चीज़ के है नहीं, लेकिन जंगल काफ़ी घना है यार। ये तो फिलहाल मैंने इतनी लकड़ियाँ ढूंढ ली हैं। अभी मेरे को आसपास से छड़बड़ छड़बड़ की आवाज़ आई, तो मैं कंफ्यूज हूँ कि आवाज़ किस चीज़ की थी। इस तरफ से जहाँ से मैं लकड़ी लाया था ना, वहीं से आई यार वो आवाज़। फिलहाल ना दोस्तों मैं थोड़ा सा डरा हुआ महसूस कर रहा हूँ, पता नहीं क्यों यार। ऐसे वैसे मैं थोड़े मैं डरता नहीं हूँ, शायद होप आप मेरी अभी की फीलिंग समझ पा रहे होंगे। अचानक से यार बहुत तेज तेज भौंकने लग गए हैं कुत्ते। मेरी एक आग नहीं जल दे रही है साला। अच्छे लग जा भाई प्लीज यार जल्दी, चौपत मचाई रखी है। ठीक है। देखो क्या हम जल जाएंगी शायद से, होप जल जाएंगी।
भाई जल गई है, सबसे खुशी की बात तो ये है। एक तो वैसे आजकल ठंडा बहुत ज़्यादा हो रहा है और ऊपर से जंगली कुछ ऐसा है भाई कि यहाँ तो ठंडा नहीं भी होता तो वैसे भी होता, थोड़ा सा सुकून आया मतलब कह सकते हैं, वरना सुनसानी के बीच में ना अंदर से एक डर बना रहता है। अपनी आग तो भाई बढ़िया से जल चुकी है, अब थोड़ा सा अंदर का सेटअप कर लेते हैं। जब आग जल जाती है ना तो बड़ा सुकून मिलता है सच में। आसपास ना बहुत ज़्यादा हरकतें हो रही थी, मतलब छड़बड़ छड़बड़ हो रही थी। हो सकता है जंगली मुर्गे हों, क्योंकि ना ऐसी जगह पे जंगली मुर्गे वगैरह ज़्यादा होते हैं, तो थोड़ा सा शांति बनी रहेगी करके। ठीक सामने देखो यार मून राइज हो रहा है, कितना प्यारा सा, वाह। तो देखो दोस्तों इतनी लकड़ियाँ धीरे धीरे करके ऐसे ढूंढी जा रही हैं,
अगर ये टूट जाएंगे
ये टूट जाएगा तो मजा आ जाएगा रे। चलो जरा
आराम से उतना गड्ढे भी हो सकते हैं।
भाई साहब बहुत बढ़िया टूट गया रे। जड़ कमजोर है ना, सूखा है। कितना बड़ा झटका ये अरे गजब रे शॉट है भाई, तोड़ दिया ना भाई साहब, गधा बना रखी है यार।
ये सही टूट गया यार।
अरे ये नहीं टूटेगा, इम्पॉसिबल। नहीं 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 नहीं, नहीं टूटेगा अरे, बहुत मोटा है भाई। अभी स्टोरी बताता हूँ। तो जिस जगह पे मैं था ना, तो वो जगह बहुत ज़्यादा रिस्की थी और शाम से जैसा कि पता है आपको छड़बड़ छड़बड़ हो रही थी। और फिर उसके बाद मैंने ऐसे ही दीपू को फ़ोन लगाया था, तो दीपू ने बोला कहाँ है करके, मैंने उसको लोकेशन बताई, तो बोल रहा था चल मैं आता हूँ कह रहा था। मैंने कहा चल ठीक है आज दोनों ही करते हैं, क्योंकि यार अब आ गया था तो फिर वापस जाने का कोई बनता नहीं है, ठीक है प्लान। दो तीन दोस्त लोग थे और वो लोग भी आ गए है ना। तो फिर वहाँ जिस जगह पे थी वहाँ पे ना आपने देखा ही है कि वहाँ पे जगह नहीं है कैंप करने को, और टी गार्डन वगैरह है तो वहाँ पे मतलब ना इतना अलाउड नहीं था। तो हम लोगों ने लोकेशन चेंज की, रात ही रात में अभी दूसरी जगह पे आ रखी है। अब solo camping जहाँ थी वो ग्रुप में कन्वर्ट हो गई है। और अभी दीपू की गदा देखो, इसी से इसने दुनिया भर की लकड़ियाँ तोड़ दी हैं। ये तो हो गए भाई दीपू भाई, अपने सब पार्टनर से मिलाता हूँ। ये अमित भाई, आपने इनको देखा ही होगा हमारे साथ camping में।
हाँ लग रहा है गाइस।
हाँ, और ये भाई नीरज भाई हैं अपने। ये दोनों मतलब ये तीनों तो मतलब समझ लो कि अपने स्कूल के फ्रेंड है।
चड्डी बड्डी यार।
हाँ, और ये माँ साहब, हेलो सर।
क्या हाल है सर?
<laughs> बढ़िया। ये जिस स्कूल से हमने पढ़ा है वहाँ के टीचर हैं अभी आज की डेट में।
तो इसका मतलब है कि सब स्कूल वाले हैं, समझ लो क्यों। कुछ इस तरीके की लोकेशन है कि देखो अभी दो दो जगह हमने आकर के आग जला दी है, कुकिंग वुकिंग की तैयारी होती है। इस तरफ क्या हो रहा है वहाँ साहब?
यहाँ अंडे उबल रहे हैं सर, दीपक भाई के लिए।
अच्छा, किसके लिए? हाँ दीपक भाई नॉन वेज से आजकल एलर्जी हो रही है दीपू भाई को, इसलिए ये इनके उबल रहे हैं भाई इस तरफ, इनके नहीं मतलब मुर्गी के उबल रहे हैं अंडे।
ये नॉन वेज नहीं खाते हैं ना, तो अंडे खाते हैं, अंडे खाते हैं। हाँ, तो इसलिए उन्होंने छोड़ दिया है।
ये सुनो
<laughs> अभी देखो पीछे साइड टेंट है, ये लोग ला रखे थे, तो इसी टेंट में अभी अपना हो जाएगा। और यहाँ पे जो का त्यों छोड़ के आ रखा हूँ सेटअप, जंगल में कौन ही आ रहा है सामान वगैरह लेने के लिए, तो सब वहीं छोड़ के आ रखा हूँ। अगर सामान वगैरह लाता ना तो ट्राइपॉड भी लाता है, ट्राइपॉड भी वहीं है। तो आप ऐसे ही आज वीडियो एंजॉय करो, है ना। चॉपिंग बोर्ड नहीं है तो देखो आप पत्थर में बढ़िया से इसको साफ करके इसी में हो गए।
ये भी कोई गलत आइडिया थोड़ी है।
ये बढ़िया आइडिया है यार। फटाफट से ना चॉपिंग कर लेते हैं। यहीं पे हो रही है camping, आपको मतलब एक वीडियो के अंदर दो दो लोकेशन देखने को मिल रही है आज। पत्थर पे आज पहली बार चॉपिंग।
मेरे बॉस ने फोन किया था दीपू है, नीरज घर जाओ।
तो भाई अभी भाई लोग जा रहे हैं लकड़ी ढूंढने के लिए, क्योंकि ना लकड़ियाँ थोड़ी सी कम पड़ी हैं। और टमाटर को हम लोग इस पे काटेंगे। टमाटर तो मेरा सब वही है, मैं कुछ लाया ही नहीं, मैं तो बस खाली ऐसे ही आया हूँ।
तेरा चाकू कहाँ है? वहीं है। अच्छा वो चाकू गिफ्ट कर देगा बस।
ऐसा ना मैं गया था सोलो कैंप के लिए, ठीक है। फिर रात में छड़बड़ हो रही थी, तो मैंने दीपू को ऐसे ही फ़ोन किया था, नॉर्मली फ़ोन किया था, ठीक है। तो दीपू बोल रहा था कहाँ है करके, मैंने कहा यहाँ यहाँ गया हूँ इस जगह पे। अरे अकेले क्यों गया कह रहा था। मैंने कहा ऐसे, मैंने कहा सोलो कैंप करता हूँ, चल मैं आ रहा हूँ कह रहा था। मैंने कहा चल ठीक है। तो अब उसको रास्ता पता नहीं था, मैंने कहा चल तेरे को लेने आता हूँ। दीपू को लेने आया तब तक तुम लोग ही मिल गए, है ना। फिर मैंने कहा है, फिर तुम लोगों ने कह ही दिया फिर वहीं को चलते हैं करके, कैंप अब वहीं करेगा करके। फिर सामान लाने कहाँ जाता है यार वापस, ट्राइपॉड वगैरह टेंट टेंट सब वहीं है रे, पूरा सब सामान वहाँ है। हाँ जंगल में कोई आएगा थोड़ा वहाँ,
ना ना कोई नहीं आता अभी।
बस फिर हो तो गया फिर।
बहुत सारी लकड़ियों का इंतजाम कर लिया है आज की रात के लिए।
अरे बहुत बढ़िया किया यार, अब तो बस रात कट जाएगी बढ़िया से।
देखिए सर,
अरे पीने का पानी भी भाई रास्ते से गधेड़े से ला रखे हम लोग।
My God, अभी हमारा गिलास भी गधेरे में चला गया था।
<laughs>
बिग फैन हो गई अंडे से, बहुत अंडे खाए हैं। 2 दिन में क्रेट खत्म कर देता था भाई। एक टाइम में तो कहता आता नहीं था। दो
बाप रे कढ़ाई तो खतरनाक होगी रे।
चलो भाई अभी कुकिंग की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। और वो भाई लोग कुछ सामान लाने के लिए गए हैं, तो अभी जब तक उनका सामान आता है तभी तक शांति भी व्यवस्था भी है, तो ऐसे में थोड़ा सूट भी हो जाएगा अपना। चलो भाई अभी इस पे
अमर हुआ जीवन हमारा अपार है।
अब टमाटर डाल ही देते हैं फिर, क्यों काफ़ी कोल लिया है हमने प्याज को, तो प्याज के बाद भाई टमाटर की बारी आई जाती है। और प्याज की काफ़ी अच्छी चटनी बन गई है, मतलब चटनी के बाद सब बढ़िया वाली ग्रेवी बन गई है। तो अब इस पर पड़ जाएगा भाई चिकन, अभी कोई मसाले नहीं डाले हैं। चिकन डाल दो भाई। एक चीज़ तो है यार देखो, मतलब मेरे को, मैं वहाँ अकेला था, अभी इतने सारे लोग हैं अपना यहाँ पे, मज़ा आ गया है ना camping का।
अच्छा एक बात तो यह है कि कुछ भी निश्चित नहीं है।
तो हाँ कुछ भी निश्चित नहीं है। आप देखो खाने, आज मैं पूरा वेज, प्योर वेज खाऊंगा सोच रहा था, मशरूम ला रखा था, ठीक है। अब यहाँ पे चिकन बन रहा है, सोचा था कुछ नहीं भाई, कोई भी फिक्स नहीं है मतलब लाइफ में। इसलिए भाई लाइफ में आगे क्या होने वाला है भाई उसकी टेंशन लेना छोड़ दो, क्योंकि लाइफ में क्या होने वाला है वो कुछ भी फिक्स नहीं है, जो होना होगा वही होगा। तो अब मेरा भाई लोग के साथ आज बैठ करके इस तरीके से मस्ती मजे से खाना पीना और रहना होगा, एंजॉय होगा। तो देखो solo camping में कर ही नहीं पाया है ना, इसको क्या कह सकते हैं बताओ आप, है ना। तो वही है कुल मिला करके ना। ओए अमित है, इस पे लकड़ियाँ कम हो गई है, इस पे लकड़ियाँ लगानी पड़ेंगी। हाँ
हाँ लकड़ियाँ दे रहा हूँ। हाँ तो कोई इंसिडेंस हो गया,
आज तो कॉन्फिडेंस हो गया यार बिल्कुल।
चिकन खाना नहीं चाहता तो मशरूम खाना चाहता था।
आज तो भाई वही तो कह रहा हूँ, देख यार अब अदरक लहसुन पेस्ट डालना हम भूल गए थे। देखो अब जुगाड़ ऐसी बनाई है कि साइड में सब जो भी ग्रेवी है, तेल है, उस पर फिक्स कर देते हैं इसको। एक ही डालेंगे, दो नहीं डालते हैं। तो अभी देखो दोस्तों बढ़िया से ना ग्रेवी का पता नहीं चल रहा है कहाँ की करके इतने बढ़िया से
अबे इसमें पानी मत डालिए यार, अभी पानी मत डाल।
इसी के अंदर चली गई है। हाँ अभी नहीं डालूंगा, थोड़ा सा वैसे निकाल लूंगा ना। ये देखो भाई
ये हमारा शायद हर चीज हर जगह ये बनाता है।
बढ़िया, इस पे डालेंगे नमक, इससे ज़्यादा चीज़ें नहीं डालनी आज बस।
हाँ यार भात भी रख दो एक जगह, हाँ नहीं तो फिर भूख लगेगी, चिकन ही साफ हो जाएगा, भात नहीं बचेगा, सब भूखे रहेंगे। मिर्च लाए है, सब मिक्स है क्या?
सब एक ही में करके आया हूँ, सब एक में, हाँ सब मिक्स है, ज्यादा ही होगा कम नहीं होगा।
धनिया है, जीरा है, हल्दी है ना, और मिर्च है, सब डाल दो फिर।
मिर्च है, हाँ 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 हाँ, देख ले अपने हिसाब से, देख ले, अब कम ही डाल के मैंने खुद डाली, मम्मी लोगों से भी नहीं कहा, मैंने कहा मैं डाल रहा
हल्दी ज्यादा तो नहीं डाल के ला रखा है, हैं? ये मसाला ठीक है, चलो मिक्स कर देते हैं।
यहाँ साथ साथ चावल।
मेरा मसाला बॉक्स मेरी कैंप साइड पे ही है, बैग वहीं पे ओपन है, सब कुछ ओपन है, बस मैं अपना मोबाइल वगैरह ले आया, एक्सपेंसिव गैजेट्स जो भी थे सब ले आया।
और क्या।
चिकन मसाला एक बाद में डालेंगे ना, एक अभी एक ही डालते हैं बस, कैसा।
हाँ
उनके उनने जो भी बहन वो भी फॉलो कर
अब इसको जानना नहीं तो इसको फॉल बैक नहीं दूंगा।
रंगत तो क्या गजब आ रखी है ना इसकी, मस्त यार। ग्रेवी बहुत गजब बनी थी, अगर ऐसा ही खाया जाता ना बड़ा मजा आता ना।
दिखने में तो मस्त लग रहा है यार,
खाना वाना अपना बन चुका है और काफी देर भी हो गई है, तो फटाफट से ना सबके लिए परोस देते हैं यार, भाई लोग को भी भूख लग गई है। और अभी तक फुल डांस वांस से चला था अपना, एकदम मस्त से गप्पे सप्पे चले थे। चलो आइए, ग्रेवी भी एकदम जबरदस्त बनी है ना। ये
मजा आ रहा है और क्या। अच्छा बनाया यार, एक नंबर, मजा आ गया वाकई में।
रौनक आ रखी है दीपू ब्रो।
जबरदस्त हो रखा यार,
चलो भाई thank you thank you, खाओ बढ़िया से।
ग्रेवी प्लस मीट
हाँ
बहुत ही जबरदस्त हो रखा है यार,
चलो बढ़िया है। गुरुजी आप बताइए,
एकदम मस्त, एकदम मस्त, एकदम।
मजा आया?
अच्छा हो रहा है यार,
आचार्य जी को भी पसंद आ गया भाई।
बड़े वाला बहुत ही मजा आ गया।
नीरज भाई मजा आया?
मजा आ गया बाबा। और तो सब सही है, थोड़ा पानी कम हो गया। <laughs>
हाँ थोड़ा पानी की कमी है यार ना, जबकि हम लोग 10 लीटर ला रखे थे देखो ना, उसके बाद भी धोने दाने में साफ सफाई से बनाया ना, तो भी देखो बढ़िया से आग के साथ अपना चल रहा है रात का डिनर, सभी एंजॉय कर रहे हैं।
कौन आएगा पानी लेने के लिए?
दीपू को पसंद आ गया आज।
मजा आ गया भाई।
<laughs> अब चलो यार सबके साथ बैठ के खाते हैं, ज्यादा शूट नहीं करते हैं ना, और एंजॉय करते हैं। अल्टीमेट यार, कह तो रहा हूँ मजा आ गया। तुम लोगों को पसंद आया ना?
हाँ बिल्कुल आया यार।
बस मेरे को तो वैसे ही पसंद आ गया, समझ लो मजा आ रखा है एकदम जबरदस्त।
ओके
जैसे
मजा आया।
गाइस गुड नाइट यार, भाई बहुत नींद आ रही है यार, क्योंकि ना रात के बज चुके 1:14।
अमित है 1:14 हो गया भाई साहब, सुबह कैसे
हाँ भाई तभी तो।
अच्छा सोने दे भाई।
जाएंगे? तो चलो यार दोस्तों अब सो लेते हैं फिर बढ़िया से नींद निकाल लेते हैं। 1-1:30 बज गया है। तो अभी जो हमारे साथ के दो पार्टनर थे वो दोनों चले गए हैं घर को, क्योंकि उनमें से एक आचार्य जी आपको पता था, तो वो अध्यापक हैं, तो उनको ट्यूशन भी पढ़ाना है, स्कूल भी आना है सुबह, इसलिए वो चले गए हैं। दूसरा भाई भी चले गया, वहीं का था। तो अभी तीनों लोग बचे हैं अपने और सोते हैं फिर यार, नींद आ रही है, बहुत देर हो गई है सुबह यार, कल काम के लिए भी जाना है कहीं पे। तो गुड नाइट, आपको मिलते हैं मॉर्निंग पे, मॉर्निंग वाइब्स के साथ, नए नज़ारों के साथ, है ना। पुराने नज़ारे तो अपने वीडियो की स्टार्टिंग में देखे, अब आप देखोगे एकदम नए वाले नज़ारे। ठीक है, गुड नाइट यार। गुड मॉर्निंग गाइस, सुबह हो चुकी है और बढ़िया से अपना जो लोकेशन है, नई जगह चमक चुकी है, मतलब इतना मज़ा आ गया ना लोकेशन देख के, तो भाई दिल खुश हो गया। और अभी तक सूर्य उदय नहीं हो रखे हैं, और सूर्य उदय लगभग लगभग वो मेरी फिंगर टिप दिख रही है ना, वहाँ से हो रहे हैं, तो उसके बाद ही धूप आएगी। फिलहाल धूप इस पेड़ पे आई है हल्की सी, बस जस्ट सुबह की। बढ़िया सी नींद आई हम लोग को। तो भाई लोग कैसी नींद आई?
नहीं तो अच्छी आई,
मजे में? दीपू बढ़िया आई ना, मज़ा आया था।
बढ़िया एकदम जबरदस्त।
पानी रात में हम लोग भर के ले आए थे, वो दोनों भाई को छोड़ने गए थे ना जब, तो ये दोनों कैन हम लोग साथ में भर के लाए। सिर्फ एक कैन आधी बची है बस, देखो बाकी एक खाली है पूरी। बर्तन वर्तन धोएंगे और टेंट वेंट पैक करेंगे। उससे पहले आप लोग लोकेशन देखो यार, है ना, गजब की लोकेशन एकदम, मतलब नेक्स्ट लेवल। यहाँ पे फिर कभी कैंप करूँगा, पूरी camping होगी, फुल camping. और रोड कुछ उस तरफ है जहाँ पर गाड़ी वगैरह हम लोगों ने रोक रखी है। दोस्तों आजकल ठंड ने कुछ इतनी बढ़ गई है ना, देखो एक जैकेट ये दीपू की पहनी है मैंने, हाँ ये देखो एक जैकेट ये मैं पहन के ला रखा था, ये मेरी जो नीली वाली जैकेट पहनी थी ये हो गई, और तीन तीन जैकेट पहननी पड़ी मेरे को यार रात में। और क्योंकि कंबल ओढ़ रखा था हम लोगों ने, अमित भाई पूरे पैक थे, दीपू ने स्लीपिंग बैग ओढ़ा था, तो काम चल गया था मतलब रात में, है ना, अच्छे से नींद आई थी। हो गया पैक सब ठीक।
हो गया भाई, कर फटाफट चलते हैं यार।
हाँ यार काम भी होगा।
देखो किसका फोन आया?
हैं?
चलो दोस्तों, होप करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो ज़रूर से पसंद आई होगी। कैसी लगी कमेंट करके बताना। तो भाई कल मिक्सअप हो गया मतलब समझ लो, ठीक है, camping का मतलब जहाँ पर एक अकेलापन सा फील था, मैंने दो दो टाइप के मज़े ले रखे हैं, मतलब एक सोलो का भी और ग्रुप का भी, मतलब फुल मज़े, और दो दो लोकेशन के मज़े एक camping में, शायद ही किसी ने किया होगा ऐसा। तो मज़ा आया काफ़ी। होप करता हूँ कि आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं आपको नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, till then bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।